चुनावी माहौल क्या है? आप वो चेहरा हैं इस वक्त पंजाब की राजनीति का जिसके ऊपर बहुत चर्चाएं पहले हुई, आज भी बहुत चर्चाएं हो रही हैं। आप लुधियाना से जीतते रहे हैं, जीत की हैट्रिक लगा सकते हैं, ऐसे आप उम्मीद करें, आपके लोग, आपके समर्थक उम्मीद करें, लेकिन विरोधी आपको यारी से गद्दारी तक ले गए।
देखो, बिल्कुल ये ठीक है, एक तरफ पंजाब है, एक तरफ वो पार्टी थी जो बिल्कुल भी सत्ता के नज़दीक नहीं है। और पंजाब इस टाइम आप देख रहे हैं भी यहाँ पे कितने मुद्दे हैं। ये बॉर्डर स्टेट है, किसानों के साथ बहुत बड़ा इशू है वो यहाँ पे चल रहा है। यहाँ पे लॉ, लॉ एंड ऑर्डर की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ड्रग की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। और जो देश है वो पिछले दस साल से और इस बार भी जो बड़ी स्टेट्स हैं यूपी, बिहार, राजस्थान, गुजरात, वो फैसला कर देती हैं भी मोदी जी और बीजेपी बनेगी। हमें इस टाइम ज़रूरत थी भी बीजेपी जो गवर्नमेंट बनाती है उसमें हम हिस्से हिस्सेदार बने। तो इसीलिए बीजेपी भी पहली बार यहाँ इलेक्शन लड़ रही है, क्योंकि तेरह सीटें कभी लड़ती नहीं थी, वो अकाली दल के साथ अलायंस करती थी। तो हमारे जैसे अब बीजेपी को ज्वाइन किए हैं और इससे एक पंजाब के लोगों को भी विश्वास बना है भी सरकार, क्योंकि करना तो सारा काम सेंट्रल गवर्नमेंट ने, पंजाब में कोई पैसा नहीं है, कर्जे से स्टेट बिल्कुल नीचे चले गई है। और यही बात हम कह रहे हैं भी यूपी जैसी स्टेट, बिहार जैसी स्टेट, वो आज डबल इंजन ने ठीक कर दी। डबल इंजन मतलब डेवलपमेंट मॉडल ने, तो पंजाब क्यों नहीं ठीक हो सकता? तो इस बात को कहीं ना कहीं पंजाब के लोग, लुधियाना के लोग समझ रहे हैं। तो वो आप देखेंगे पिछले तीन दिनों में एकदम बहुत बड़ा चेंज आया है और आने वाले तीन दिनों में बहुत बड़ा और चेंज आएगा। लोग यहाँ भी चाहते हैं मेट्रो आए, यहाँ भी इंटरनेशनल एयरपोर्ट चाहते हैं, यहाँ भी एम्स, मेडिकल कॉलेज, पीजीआई चाहते हैं, यहाँ पे भी ट्रैफिक की व्यवस्था ठीक हो चाहते हैं, यहाँ पे इंडस्ट्री, अगर पंजाब की बात करूं, साठ पैसे जो पैसे या जो भी जीएसटी या वैट जो भी है वो लुधियाना से चलता है। अगर लुधियाना से पिछले दिसंबर में पांच लाख करोड़ की इंडस्ट्री यूपी में चली गई और पहले उससे बद्दी में, नालागढ़ में, हिमाचल में चली गई। हमें भी वैसा, क्योंकि बॉर्डर स्टेट है, हम भी चाहते हैं अभी हिमाचल की तरह यहां भी टैक्स हॉलीडे हो। और ये सारी चीजें लीडरशिप ने हमारे से वादा किया हुआ है, तो वही बात हम ग्राउंड पे बोल रहे हैं, इसका असर है। और चार तारीख के बाद पंजाब भी एक अलग स्टेट बनेगी जिसमें खुशहाली और दोबारा, क्योंकि अमित शाह जी आए थे परसों, उन्होंने पहले चार, कांग्रेस पार्टी ने कहा था चार हफ्ते में हम नशा खत्म करेंगे, वो नहीं हुआ। इन्होंने चार महीने में कहा था, पर अमित शाह जी अब जिम्मेवारी से कह के गए हैं, नारकोटिक्स ब्यूरो जो एक ऑफिस है हमारे अमृतसर में, उन्होंने कहा है अभी सत्रह ऑफिस, सेवनटीन ऑफिस मैं हर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पे बनाऊंगा और जो ड्रग बेचते हैं, जो ड्रग माफिया हैं, इनको पकड़ के चाहे डिब्रूगढ़ लेना जाना पड़े, चाहे काले पानी डालना पड़े, आप देखेंगे विद इन वन ईयर जो होम मिनिस्टर साहब कह के गए हैं वो इंप्लीमेंट होगा और पंजाब दोबारा नशे से बाहर निकलेगा।
बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें आपने उठा दी। एक तो 2009 में आपने भी एक मुहिम शुरू की थी as a youth president party की कि नशा खत्म हो जाएगा, वो कहाँ छूट गया और क्यों नहीं वो कर पाए आप? आपकी सरकार भी रही इस दरमियान और उसके बाद सरकारें बदली भी, आपको संसद तक पहुंचा दिया, कहाँ वो कमी रहेगी? दूसरा कि आप इस जगह जहां बैठे लुधियाना में, ये हब है, इंडस्ट्री का हब है, लेकिन वैसा विकास क्यों नहीं हो पाया? इसमें भी मैं कहूंगी कि कांग्रेस की भी सरकार रही, आप भी यहाँ की नुमाइंदगी कर रहे थे, विरोधी कहते दस साल तक आप नजर ही नहीं आए, वो कमियां कहाँ छूट जाती? क्यों अभी भी हम सिर्फ दावों की, वादों की बात करते हैं?
देखो, बिल्कुल आपने बड़ा रिसर्च किया है। मैं ही सबसे पहले था तो पंजाब में सारा मैंने एक एक गांव जाके ये बात उठाई थी भी इसे ठीक कर लें, लेकिन उस टाइम ना तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने ध्यान दिया और दो बार यहाँ पे अकाली दल बादल था दस साल लगातार, उस बाद कांग्रेस भी आ गई, अब आम आदमी आ गई, किसी ने इस चीज का ध्यान नहीं दिया। मुझे तो मौका कहीं मिला नहीं, लेकिन मैं जितनी आवाज उठा सकता था मैंने हर फीडबैक चीफ मिनिस्टर को भी दिया, ऊपर मनमोहन सिंह जी गवर्नमेंट थी उनको भी दिया, लेकिन वो झूठे वादे ही साबित हुए। इसीलिए तो आज कांग्रेस की ये दुर्दशा है। नहीं कांग्रेस जो इतना कुछ किया हो, पर आज कांग्रेस किसी मकाम के हो ना, कोई विश्वास ना उनके ऊपर हो, तो कांग्रेस का तो यहाँ कोई नाम लेवा नहीं रह गया था। मैं ही था जो पंजाब से तीन बार मेंबर पार्लियामेंट जीत के लगातार तीन बार कांग्रेस से गया हूं, लेकिन वो मेरे नाम पे, मेरे दादाजी के नाम पे वोट देते थे। तो लेकिन मैंने अब फैसला किया भी मैं एमपी बनूं जहां लोगों का यहाँ पे कोई भला करूं, क्योंकि सरकार के बगैर आप कुछ नहीं कर सकते। क्योंकि जब हम वहां पार्लियामेंट में होते हैं तो हमें पार्टी से तो ये हुक्म होता है भी यहाँ मोदी जी के अगेंस्ट नारे लगाइए, हाउस नहीं चलना चाहिए, हाउस को डिस्टर्ब करो, काली झंडियां लेके आओ, तो फिर डेवलपमेंट कहां से होगी जी? और अगर आज भी ऑपोजिशन कांग्रेस वाले कह रहे हैं जो आप कह रहे हैं, अगर आज भी वो अपोजिशन वाला कोई जाएगा जीत के, तो जो हाल पहले हुआ वही होएगा। तभी तो हम गवर्नमेंट के साथ गवर्नमेंट में बीच जाना चाहते हैं भी कुछ हो यहाँ पे।
आप कह रहे कि जीत के वहां कोई जाएगा, मतलब आप अपनी जीत को लेकर आश्वस्त हैं। उधर आपके विरोधी हैं, आपके पुराने साथी हैं, भले ही अब आप विरोधी पार्टियों में चले गए हैं, raja warring कहते हैं कि आप दस साल तक कहीं नजर नहीं आए और आप तो गद्दार निकले, आप तो राजनीतिक शरण लेने वाले हैं और आपकी जमानत जब्त होगी चार तारीख को, और ये भांप चुकी है बीजेपी हाईकमांड भी भांप चुकी है, तभी मोदी की और योगी की रैलियां कैंसिल हो गई।
शायद मेरे ख्याल से आप को जानकारी मैं दे दूं, अमित शाह जी एक ही प्रोग्राम किया उन्होंने सारे पंजाब में, वो यहाँ परसों करके गए हैं। और मोदी जी ने जे अगर किसी को मित्र कहा है अपना, तो पंजाब में उन्होंने ये कहा है भी मेरा मित्र रवनीत सिंह बिट्टू। और जो हमारे एचएम हैं उन्होंने अगर जो कहा है अभी मेरे पांच साल से जो सबसे मेरा प्रिय प्रिय मित्र है वो ravneet bittu है, तो आप जिताने का काम कीजिए और मेरा वहां पे मंत्री बनाने का मेरा काम। और योगी जी अगर कहीं आ रहे हैं तो वो लुधियाना आ रहे हैं तीस को, जब ये बिल्कुल शिखर पे कंपेन और खत्म होगी और आखिरी स्पीच पंजाब में ये दोनों चरण, सातवें चरण की आखिरी जो स्पीच होगी योगी जी की लुधियाना में होगी। आज यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्टर सीतारमन वो बोल रहे हैं, कल को यहाँ पे पीयूष गोयल जी होंगे। यहाँ तो ऐसा हो रहा है अभी इतनी लीडरशिप है बैठे, हमें ये समझ नहीं आ रही प्रोग्राम कैसे करें। बाकी गदार या ना गदार वो तो लोग बताएंगे, मैं किसी को ऐसे नहीं बोलता।
ये अहम की लड़ाई बन गई है या फिर मुद्दों की लड़ाई? आपको लगता है अभी मुद्दों की लड़ाई हो रही है आप लोगों के बीच में? ये जो चुनावी रण है लुधियाना का, ये अहम का विषय बन गया है या फिर आम जनता की भी भलाई को लेकर कोई मुद्दे उठाए जा रहे हैं?
हमें तो कोई मतलब ही नहीं है किसी से, हम तो क्योंकि वो तो बाहर से आए हुए हैं, यहाँ तो उनकी वोट भी नहीं है, तो यहाँ पे उनका क्या, एक पीसीसी प्रेसिडेंट हो वो कहीं जा ही ना सके। आज हर उनको वेट कर रहा है, जो तेरह सीटें बारह सीटें बाकी हैं वो देख रहे हैं अभी हमारी प्रेसिडेंट भी हमारे हमारी सपोर्ट करने आएगा, कैंपेन करने आएगा। जो पैसा फंड था वो सारा लुधियाने में रख दिया और लुधियाने में घेर के उनको यहां मैंने एक दो चार सड़कों पे बंद कर दिया। और दूसरी बात, यहां मुद्दा ये है ना तो उनकी यहां वोट है ना वो वहां के हैं। यहां की कांग्रेस से गद्दारी की है। यहां पे जितने भी कांग्रेस के लोग थे, चाहे आशू जी, डावर, पांडे सब जो यहाँ के पुराने लोग हैं, वो तो कोई सब घर बैठे हैं, क्योंकि उनके साथ गद्दारी की, खुद अपने आप ही प्रधान आपको टिकट लेके आ गया और यहां बैठ गए। बाजवा साहब सीएलपी लीडर हैं, वो कहते थे मैं यहां आके बैठूंगा और मिले ही नहीं वहां, यहां उनको जहां तो
आपको लग रहा है कि raja warring अकेले कांग्रेस चला रहे हैं? जो भगदड़ मची थी कांग्रेस में उस, उसके पीछे बड़ा हाथ है उनका?
नहीं, उनको हम लुधियाना तो कोई किसी ने सीरियस लिया लिया नहीं है, क्योंकि वो लोग एमएलए हैं, लोगों को पता है अभी जो एमएलए है वो अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में काम करें। और मेरे उनको पता है भी ये एमपी बनना है और एमपी सीरियस किसने पंजाब और लुधियाना को जानता है, ये परिवार है और जिस परिवार इतना बड़ा बलिदान हो। राजा आपने बात की बठिंडा, ये पिछली बार बठिंडा इलेक्शन लड़े थे और बुरी तरह वहां से हारे, वहां से छोड़ के यहां लुधियाना भाग आए। इनका आप मतलब मैं तो आपने बात शुरू की, मैं करना ही नहीं चाहता, क्योंकि लोगों का इससे पेट नहीं भरेगा, लोगों का इससे काम नहीं चलेगा। ये सिर्फ हम तो मोदी जी की सरकार जो बन रही है उसमें से क्या लुधियाने में लेके आएंगे, बात उसकी है ना। राजा राजा रानी आज खत्म हो चुके हैं, आज राजा रानी का जमाना खत्म हो गया है। कहीं है राजा रानी? आज तो आम साधारण लोगों की बात है, उसकी डेवलपमेंट की बात करो। ये तो करोड़ों की गाड़ियों में घूमने वाले लोग हैं। दो करोड़ चालीस जाए एक सुखबीर सिंह बादल के पास है वो गाड़ी दो करोड़ चालीस लाख की, जहां ये वड़िंग साहब के पास है। एक वो गाड़ी चीफ मिनिस्टर के पास है पंजाब के, वही गाड़ी इनकी घरवाली के पास है। पांच दस करोड़ की गाड़ियों में ये घूमने वाले लोग, ये कहाँ स्कूटर वाले, रिक्शे वाले, जो थ्री व्हीलर पे चलने वाले, छोटी गाड़ी में कहाँ समझेंगे ये बात उनकी। इसलिए लुधियाना मुझे जानता है, लुधियाना वाले मुझे जानते हैं, मैं उनको जानता हूं, उनको पता है कि बिट्टू क्या चीज है और वो क्या कर सकता है।
क्या कर सकते हैं रवनीत सिंह बिट्टू, मैं यही आपसे जानना चाहती हूँ, कितने बड़े मार्जिन से आप दावा करते हैं कि जीत जाएंगे? साथ में ये भी बता दीजिए कि पंजाब में बीजेपी कितनी सीटें, पहली दफा बीजेपी बिना बैसाखी के अपने दम पर, अपने पैरों पर मजबूती के साथ कह रही है कि चुनाव लड़ रहे हैं हम।
देखो, बीजेपी पांच से सात सीटें जीतेगी। आप रिजल्ट देखेंगे, ये गांव में भी हर जगह बीजेपी को वोट पड़ रही है और हर वोट, क्योंकि लोग समझदार हैं, लोग देख चुके हैं दस साल यहां कांग्रेस पार्टी को वोट डाल के, आम आदमी को वोट डाल के मिला क्या? कोई हजार रुपया दे रहा था, कोई घर घर नौकरी दे रहा था, तो सब चीज लोग कांग्रेस को वोट दे के दे चुके हैं, आम आदमी को देख चुके हैं, अकाली दल को देख चुके हैं, हुआ क्या? लेकिन अब एक ही पार्टी है, वो कमल का फूल। यहां पे पांच नंबर पे बटन लोग दबाएंगे, आप देखना उस दिन चार तारीख के बाद आप जरूर मिलना, तो यहां पे रिजल्ट है जो हंड्रेड परसेंट एक लाख से ऊपर बीजेपी लुधियाना में जीतेगी।
अब आम आदमी पार्टी की बात कर लेते हैं। आम आदमी पार्टी की तरफ से चाहे आप, आप सुप्रीमो अरविंद केजरीवाल हों जो आज लुधियाना में आए हुए हैं, या फिर मुख्यमंत्री भगवंत मान हो, वो कहते हैं कि तेरह जीरो, इससे ऊपर नीचे आंकड़ा नहीं होगा। दूसरा ये कि वो कहते हैं अभी अरविंद केजरीवाल ने जनसभा की थी, कहा कि आठ हजार करोड़ केंद्र दबा के बैठा हुआ है, कैसे लुधियाना का, पंजाब का विकास हो जाए।
इनकी देखो, इनको सीरियस मैंने तभी कहा ना, पंजाब की कैपिटल है लुधियाना, अपना चंडीगढ़, वहां से मनीष तिवारी लड़ रहे हैं, वहां पे अलायंस है, एक जगह झाड़ू डाला हुआ, एक जगह पंजा डाला हुआ है, क्या विश्वास करोगे? उसके आगे देश की कैपिटल वहां चले जाओ दिल्ली में, वहां पे राहुल गांधी केजरीवाल जिंदाबाद कर रहा है, केजरीवाल जो है वो राहुल गांधी जिंदाबाद कर रहा है। तो इनका कोई दीन मजहब है कोई?
वहां पे ये जफियां डाल रहे हैं राहुल गांधी और केजरीवाल। जब ये चंडीगढ़ से बाहर पंजाब में आते हैं, जहां राजपुरा से यहां आते हैं, यहां आके केजरीवाल राहुल गांधी को गाली देता है, राहुल गांधी केजरीवाल को गाली देता है। उसी दिन ये रात को शाम को वापस दिल्ली जाके वही उनकी कंपेन करते हैं, वहां राहुल गांधी केजरीवाल को तारीफ करता है, केजरीवाल राहुल गांधी की तारीफ करता है। तो इनको कौन सीरियस लेगा? ये पंजाब, ये शरीफ लोग हैं, ये अच्छे लोग हैं, लेकिन बेवकूफ नहीं है। जानते हैं लोग भी ये यहाँ नूरा कुश्ती कर रहे हैं, ड्रामा कर रहे हैं। इंडी अलायंस जो इनका खुद का अलायंस है और अट्ठाईस पार्टी हैं। आप किसी भी कांग्रेस वाले से बात करें भी आपका पीएम चेहरा कौन है और और यहां आम आदमी से करीब है आपका कौन है, और ये सब लड़के हैं। कोई मुलायम सिंह का लड़का लगा हुआ है, कोई लालू का लड़का लगा हुआ है, कोई करुणानिधि का लड़का लगा हुआ है, कोई सोनिया गांधी का लड़का लगा हुआ है, और इनको सिर्फ परिवारवाद से ऊपर कुछ नहीं है।
आपको लगता है कि पंजाब में भी राम मंदिर एक मुद्दा है, धारा तीन सौ सत्तर एक मुद्दा है, या फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चेहरा ही बहुत है बीजेपी के लिए चुनाव में उतरने के लिए, फाइट करने के लिए?
मुद्दा नहीं है, आस्था है। आस्था हर जगह।
आ, आपके आपके माथे पे तिलक देखा तो ये इससे भी मुझे याद आया कि माहौल बदला बदला है लुधियाना का, पूरे पंजाब का।
मैंने कहा जी आप यही तो किसी के समझ नहीं आ रहा। यहां पे राम मंदिर भी बना है और यहाँ पे करतारपुर साहब कॉरिडोर, गुरु नानक देव जी यहाँ 18 साल उन्होंने खेती की, किरत की, कमाई की, क्यों नहीं किसी ने खोला? एक इमरान खान को टेलीफोन प्राइम मिनिस्टर साहब ने किया। आज वीजे के बगैर लोग पाकिस्तान करतारपुर साहब जाते हैं, माथा टेक के वापस आते हैं।
इसका क्रेडिट क्रेडिट तो आपके पुराने साथी नवजोत सिंह सिद्धू ले गए थे।
मेरे ख्याल से देशों के बीच में तो देश प्राइम मिनिस्टर ही बात करते हैं, स्टेट का तो कोई मिनिस्टर कोई बात करता नहीं है। लेकिन उसके बाद वीर बाल दिवस, चारों साहिबजादे हमारे सबसे बड़ी शहादत है, किसी ने क्यों नहीं किया? वीर बाल दिवस आज सारे देश में मनाया जा रहा है। अगर बात करूं मैं जीएसटी की, 300 करोड़ रुपया वापस आ रहा है जो दरबार साहब में लंगर छकने का। लंगर सब छक के चले जाते थे, किसी को याद नहीं था। हर हर साल 328 करोड़ सेंट्रल गवर्नमेंट वापस कर रही है। यहाँ हेमकुंड साहब, हमारे धामी साहब वहां के चीफ मिनिस्टर दो दिन पहले ही यहाँ आए थे। हेमकुंड साहब की इतनी बड़ी चढ़ाई रास्ता है मुश्किल, तो वो आज रोप वे बना के पंद्रह मिनट में आप वहां जाओ, पंद्रह मिनट में वापस आ जाओ, इतना कुछ सिखों के लिए। और ये एक आप मैं बता दूं, ये वो लोग है कांग्रेस पार्टी, आज तक मंदिर कमेटी ने बुलाया था, बीजेपी ने थोड़ी बुलाया था। मंदिर को आज तक ना राहुल गांधी, ना प्रियंका गांधी, ना सोनिया गांधी बॉयकॉट किया मंदिर का, तो लोग कैसे बख्श देंगे? आस्था से ऊपर कुछ नहीं। और दूसरी बात, जो सिख है जिसके सिर पे ऊपर पगड़ी है, आपने देखा होगा हर जगह बोर्ड लगे अगर पंजाब में, एक जून वाले दिन इंदिरा गांधी ने दरबार साहब गोल्डन टेम्पल पे हमला करवाया था। उस दिन तोप गोलियों से हमारे दरबार साहब सबसे बड़ी आस्था जो है सिखों की, उसे तोड़ के गुरु ग्रंथ साहब के गोली आज उनके दर्शन करवा रहे हैं, वो जिनमें गोली बजी थी। और सिख हिंदू कोई वोट डाल देगा, इनको सवाल ही नहीं पैदा होता।
एक जून को लेकर भी विरोध है, एक जून को लेकर भी विरोधी ये कह रहे, विपक्ष ये कह रहा है कि जानबूझकर पंजाब में एक जून की तारीख रखी गई वोटिंग के लिए। दूसरा एक और महत्वपूर्ण सवाल इसके साथ ही मैं जोड़ देती हूं, कहा जा रहा है कि पंजाब को बांटा जा रहा है धर्म के नाम पर। अब अकाली दल की तरफ से सुखबीर सिंह बादल जी रैल वो यात्रा कर रहे हैं पंजाब बचाने की, कोई कह रहा है कि नशे से बचाना पंजाब, आप कहते हैं कि देश बचाना तो पंजाब बचाना बेहद जरूरी है। पंजाब को हुआ क्या है और कौन सबसे ज्यादा बड़ा खतरा है, क्या चीज सबसे बड़ा खतरा है कि आज पंजाब के अस्तित्व की लड़ाई लड़ी जा रही है, हर कोई ये दावा कर रहा है।
देखो, ये बात ये है, जो जून, पहली बात तो इलेक्शन कमीशन मेरी ख्याल से तो इंडिपेंडेंट है, तो डेट तय जो वो करता है। और हमने तो एक जून में अकाली दल ने हर जगह ये एसजीपीसी ने ये हर जगह ये बोर्ड लगाए हैं, और एक जून और छह जून तक अगर वोट तो किसी तरीक तो रखनी थी ना, पहले हफ्ते में सब में एक हफ्ता लगातार वो तो ढाया गया है, हमारा तोड़ा गया है दरबार साहब, तो कोई भी डेट रखनी जानी थी, वो घल्लूघारे दिनों में तो आना ही आना था। इसलिए इस बार पहली बार है वो दिन में दिनों में आ, आया है। और लोग इस तरीके से, मतलब पहली बार लोगों को ये मौका है कांग्रेस पार्टी जो पंजा, जो इंदिरा गांधी का पंजा वहां चला था, उसे तोड़ने का, उसे उखाड़ने का। और दूसरी बात जो आपने कही, आज बॉर्डर पे है, और मैं बार बार कहूं, नुकसान अकाली दल ने भी उतना किया, कांग्रेस ने भी उतना किया पंजाब का, क्योंकि मौका मिला है। दस साल वो रहे, पांच साल कांग्रेस रही, और अब दो, दो, दो साल से आम आदमी पार्टी है। बीजेपी को तो मौका ही नहीं मिला। इस बार बीजेपी को मौका लोग देंगे तो सेंट्रल गवर्नमेंट, क्योंकि बॉर्डर पे पड़ता है, बॉर्डर बाघा बॉर्डर भी खोलने की तैयारी है। यहां पे जो बड़ा से बड़ा चाइना से अब बड़ी सी बड़ी इंडस्ट्री वहां से हिल रही है, कोविड के बाद लोग वहां से निकलना चाहते हैं, तो उस इंडस्ट्री अगर हमारे देश में आएगी वो पंजाब में भी आएगी। तो एक जैसे अमृतपाल जैसे इलेक्शन लड़ रहे हैं वहां पे, वो एक सबसे बड़ा खतरे की घंटी है भी जेल में बैठा वहां से वो इलेक्शन लड़ रहा है। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट हिम्मत ना करती, उसे ना पकड़ती, तो आज दोबारा पंजाब जला होता। तो अगर ऐसे लोग कल को जीतेंगे, ऐसे लोग आगे आ गए, तो यहां की सरकारें तो बिल्कुल कठपुतली हैं। मान साहब तो बिल्कुल, उनको तो पता ही नहीं कैसे कंट्रोल क्या करना है। तो इसलिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने ही कंट्रोल करके रखा, उसे डिब्रूगढ़ जेल में डाला। अगर सेंटर की यहां पकड़ ढीली होगी तो यहां पंजाब में आग भी लगेगी, यहां टेररिज्म भी आएगा। इसलिए यहां पे बीजेपी मजबूत होनी बहुत जरूरी है और सेंट्रल गवर्नमेंट की देखरेख में यहां पे एक कंट्रोल रहे, इसलिए बीजेपी यहां से जीतनी बहुत जरूरी है।
एक और बड़ा अहम मुद्दा है इस चुनाव का, जैसे हरियाणा में रहा वैसे पंजाब में किसानी, किसान, किसान आंदोलन का कितना असर, लगातार बीजेपी के उम्मीदवारों को विरोध का सामना करना पड़ रहा है। क्या आपको लगता है कि चुनाव में वोट डालते वक्त भी नुकसान हो सकता है?
देखो, मुझे पता नहीं, मेरी सीट नौ में से सात ज्यादा अर्बन सीटें हैं यहाँ पे, मेरी सीट में कोई यहाँ पे कोई इफेक्ट नहीं है। लेकिन वो लोग भी जो हैं वो सिर्फ पेड लोग हैं। किसान के पास कहाँ टाइम? किसान पंजाब में तो मैं बताऊं खेतों में है, अपने बीज डाल रहा है, अपना पानी लगा रहा है। तो ये लोग आम आदमी के पेड लोग हैं, जहां गवर्नमेंट यहाँ पे है वही उनको रोज भेजती है और पुलिस खुद लेके आती है सामने। नहीं चार पांच दस लोगों को कैसे पुलिस मूवमेंट करने दे रही है, बताइए आप मुझे। और वो विरोध बीजेपी पर क्यों क्यों कर रहे हैं? वो आम आदमी का क्यों नहीं कर रहे? वो कांग्रेस का क्यों नहीं कर रहे? उन्होंने क्या किया उनके लिए? तो इसलिए ये चीज तो एक पॉलिटिकल हो गई है यहाँ पे भी, जिस कैंडिडेट का विरोध करना है वही कोई ना कोई आदमी दो चार हजार रुपये दिहाड़ी पे दे के वहां भेज देता है। तो यहाँ तो किसानों के बेस में ये सब लोग पॉलिटिकल लोग अपनी अपनी जिद निकाल रहे हैं। किसानों के पास, किसी के पास या ना टाइम है ना उसके पास ये सोच है। वो तो अपना खेत में काम करता है, उसको आदत नहीं है। ये कॉमरेड टाइप लोग हैं कुछ जो झंडियां दिखाने निकल आते हैं। किसान की ये फितरत नहीं, किसान ने तो दुनिया का लोगों का पेट भरा है, तो वो कहाँ ये काम करेगा।
रवनीत सिंह बिट्टू लुधियाना से हैट्रिक लगाएंगे, चौथी बार संसद जाएंगे, कितना आत्मविश्वास इस बात को लेकर?
नहीं, मैं तो बिल्कुल सौ परसेंट हूं। मैं तो आराम से, आप मुझे मेरे पास आए हैं, मैं बैठा हूं और अभी जाके रैली तैयारी हो रही है, वहां जाऊंगा। और हमारे फाइनेंस मिनिस्टर अभी अपने सारी इंडस्ट्री के साथ वो अपना डायलॉग कर रहे हैं। और योगी जी आके, क्योंकि आज लॉ एंड ऑर्डर की बात हो रही है पंजाब में, और सब प्यार से, कोई सिख, हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, सब यहाँ पे एक ही आवाज है, अभी योगी जी जैसा हमें राज चाहिए, योगी जी जैसा हमें सख्त डंडे वाला यहाँ पे चाहिए। और मैं समझ रहा हूं वो मैसेज अमित शाह जी ने भी दे दिया यहाँ पे आके, प्राइम मिनिस्टर ने भी यहाँ पे दिया।
माफ कीजिएगा रवनीत जी, क्योंकि इसी बात को लेके आपके सियासी राजनीतिक विरोधी मुद्दा बनाते हैं कि यही तो पोलराइजेशन है, यही तो करना चाहती है बीजेपी,
क्या करना चाहती?
ध्रुवीकरण वोटों का, जब आप जात पात से ऊपर फिर धर्म की बातें करने लगते हैं।
नहीं, मैं तो, मैंने तो की नहीं धर्म की बात, मैं तो ये एक लॉ एंड ऑर्डर पे खड़ा हूं। मेरे को किसी चीज से नहीं, क्योंकि मेरे दादाजी शहीद हुए हैं अमन शांति के लिए, और मेरा एजेंडा वही है भी पंजाब में नशा खत्म हो और पंजाब में लॉ एंड ऑर्डर हो, बाकी चीजें तो सब चलती रहती हैं साथ में। मेरा एजेंडा सिर्फ क्लियर है, ये एक मिनॉरिटी स्टेट है और बॉर्डर स्टेट है, यहां पे कानून व्यवस्था ठीक होगी तो सब कुछ ठीक होगा। अगर यहां पे ये चीजें खराब हो जाएंगी तो फिर देश भी बचेगा नहीं अगर पंजाब को प्रॉब्लम आई।
चुनौती मानते raja warring को?
नहीं, कोई चुनौती नहीं है। चुनौती किस लिए है? जो जो आदमी एक मतलब अगर चुनौती मैं उनको मानता, अगर कोई लोकल कैंडिडेट यहां के, कोई कांग्रेस का कैंडिडेट होता मजबूत, तो मैं उसे चुनौती मानता। यहां पे किसको पता है भी कहां से आए, इनकी वोट खुद कहां है, इनसे ये पूछ लो। इनकी तो वोट भी लुधियाना नहीं है। जो खुद को वोट नहीं डाल सकेगा उसको लोग क्यों वोट देंगे?